Hype of the data field, इसके बारे में पूरी वीडियो होने वाली है। एंड आज हम लोग एक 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 पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे एंड मैं अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करने वाला हूँ जो मैंने इन तीन सालों में, तीन साल डेटा फील्ड में काम कर रहा हूँ एज अ डेटा इंजीनियर। तो अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर करने वाले हैं, आपको बहुत ढेर सारे इंसाइट्स भी मिल रहे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। एंड मैं अगर स्टार्टिंग में ही आपको बता दूं कि हाँ, हाइप WORTH IT है कि नहीं, I think it is worth it, it is worth it, क्योंकि ना डेटा से हमें बहुत ढेर सारे इंसाइट्स मिल रहे होते हैं। तो यहां से चालू करते हैं अपनी सबसे पहले पॉइंट से, that is growth and demand. Growth and demand के बारे में जैसे हम लोग बात करें कि सपोज जैसे कि हम लोग डे टू डे लाइफ में देख रहे हैं कि कैसे हमारे डेटा कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता आ रहा है। एंड अगर मैं बताऊं तो कुछ चार पांच सालों में जो 90% ऑफ डेटा है कंपनी का वो चार पांच सालों में बस आया हुआ है, बिकॉज वो स्टोर करना है डेटा को, उसके बाद उससे वो लोग डिसीजंस ले रहे होते हैं जो कि बहुत ज्यादा इंडस्ट्री को ग्रो करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। अब इसमें बहुत ढेर सारे रोल्स आ रहे होते हैं जो इस डेटा पे काम कर रहे होते हैं एंड डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स पे काम कर रहे होते हैं। तो डेफिनेटली एक कंपेटिटिव सैलरी जो कि हमारा सेकंड पॉइंट है, दैट इज कंपेटिटिव सैलरी। अगर आप किसी भी फील्ड में काम कर रहे हो, किसी भी करियर में काम कर रहे हो, तो आप ग्रोथ दो चीजों से मेजर कर सकते हो। First one will be the career growth, कि आप कितने चीजें सीख रहे हो, कितनी लर्निंग्स आपकी हो रही हैं। उसके बाद आप मेन फोकस रहता है दैट इज द सैलरी, कि आप कितना कमा रहे हो भाई साहब, that is very very important. So salary is very very important. तो salary of data field is really competitive and reflecting to the high demand. जितनी आप हाई डिमांड रहोगे, जितनी अच्छी स्किल्स आपको आएंगी, उतना ज्यादा आपकी डिमांड बढ़ती जाएगी। तो दो पॉइंट से बहुत मेजर हैं। उसके बाद आता है innovative, innovation of the technology. अब टेक्नोलॉजी का इनोवेशन का मतलब क्या होता है, रैपिड एडवांसमेंट्स आ रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट इस फील्ड में basically, and there are so many of opportunities, so many of challenges coming up. और इस डेटा से हम लोग कितने ढेर सारे इंसाइट्स निकाल के कस्टमर्स को टारगेट करते हैं। जैसे आपने देखा होगा जब आप सपोज मिंत्रा पे शॉपिंग करने गए, मिंत्रा पे आपने देखा कि एक शर्ट आपको पसंद आई, बट आपने क्या हुआ कि यार मैं ही देख रही है, आप, आप क्या करोगे, कहीं और इंस्टाग्राम पे गए, वहीं पे जैसे स्क्रॉल कर रहे हो तो आपको एड शो होने लगते हैं उसी शर्ट के, उसी टाइप की चीजों के आपको एड शो होने लगे, मिंत्रा के एड शो होने लगे। ये सारी चीज कहां से आ रही है, वो मिंत्रा से आपका डेटा निकला, अब वो डेटा से आपको टारगेट किया जाए। Those are the work of the data field. अब इसी डेटा से काफी चीजें हो सकती हैं। एंड uh, ये आता है हमारा fourth point, that is number of different career opportunities. अब डिफरेंट करियर Opportunities का मतलब क्या होता है कि हमारे पास नंबर ऑफ करियर Opportunities, जैसे आपने डेटा एनालिस्ट के बारे में सुना होगा, डेटा एनालिस्ट एक डेटा फील्ड का काम, डेटा फील्ड में काम कर रहा है जो कि इंसाइट्स जनरेट करता है, एनालिसिस करता है डेटा को, उसके बाद उसको रिपोर्टिंग कर रहा होता है। उसके बाद डेटा इंजीनियर आपने सुना होगा, डेटा इंजीनियर क्या करता है, डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेस और रॉ सोर्सेस से डेटा आता है, उसको एक जगह इकट्ठा करके एक डेटा बेस में, एक डेटा वेयर हाउस में सेटअप करता है। That is a work of the data engineer. वो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैंने खुद किया हुआ है, इसलिए मैं इतने सही से बता पा रहा हूं ये सारी चीजें। उसके बाद data scientist का काम आता है। अब data scientist क्या कर रहा है होता है, अब हमारे पास डेटा है, डेटा सेट पूरा बना हुआ है, अब वो क्या करेगा, वही इंसाइट्स से आपको उस डेटा से प्रेडिक्टिव एनालिसिस करता है, मशीन लर्निंग के मॉडल्स को यूज करके, एल्गोरिथम्स को यूज करके हम लोग आगे का डेटा वो कर सकते हैं, प्रेडिक्ट कर सकते हैं। That is the work of the data scientist, अब और भी नए नए रोल्स आ चुके हैं जैसे पावर बीआई डेवलपर, उसके बाद फिर टैबलू डेवलपर, उसके बाद फिर डेटा विजुअलाइजेशन, डेटा विजुअलाइजेशन में जो पर्टिकुलरली काम करता है, Python developer specifically to the data field, इतने ढेर सारी चीजें आ चुकी है। उसके बाद A I M L developer, A I engineer, ये सारी चीजें are related data field because A I को भी डेटा चाहिए होता है, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट आया that is business impact. अब बिजनेस इंपैक्ट, अगर आप एक कंपनी में काम कर रहे हो तो आप ये सोचोगे कि मैं ऐसे रोल में काम करूं भाई कि मेरा ना कुछ ना कुछ बिजनेस में रोल हो, कुछ ना कुछ मैं इंपैक्ट की रिक्रिएट कर सकूं। तो ये एक ऐसा रोल है बेसिकली आप रिकॉग्नाइज बहुत ज्यादा होते हो। अगर आप डेटा एनालिस्ट की तरह काम कर रहे हो, आप डायरेक्टली बिजनेस के साथ काम करोगे, उसके बाद उन, उनको चीजें बता रहे होते हो कि हाँ ये एनालिसिस के थ्रू ये चीजें, अगर आप ये टैक्टिक्स यूज करते हो तो आपका बिजनेस ग्रो हो सकता है। ये सारी चीजें वो डेटा से आप रिपोर्ट्स वगैरह जनरेट करके उनको दे रहे होते हो, फिर वो डिसीजंस ले रहे होते हैं, इसमें बहुत ज्यादा हेल्प करते हो। तो एक data science का बूट कैंप है जो आप प्रॉपरली यूज कर सकते हो, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। एक लाइव इंस्ट्रक्टेड क्लासेस रहती हैं जिसमें आपको इंस्ट्रक्टर्स रहते हैं जो सामने से पढ़ा रहे होते हैं, कोई भी डाउट्स आप तुरंत पूछ सकते हो। अदर देन that आपको छह महीने के अंदर जॉब रेडीनेस करवाया जाता है एंड आपको प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग होती है। कुछ प्रोजेक्ट्स के थ्रू आपको प्रैक्टिकली चीजों को आप सीखते हो कि वो चीज अगर आप प्रैक्टिकल पढ़ते हो, कोई भी चीज आप थ्योरेटिकल पढ़ते हो तो प्रैक्टिकल वाली चीजें हमें याद रहती है और समझ में आ रहे होते हैं, प्रोसेस समझ में आ रहा होता है, तो प्रोजेक्ट्स के थ्रू हमें लर्निंग होती है एंड अनलिमिटेड जॉब Opportunities हैं। अदर देन that यहां पे एनएसडीसी सर्टिफाइड आपका है, that is NSDC से एफिलिएटेड पार्टनर है एंड सर्टिफाइड मेंबर है नैसकॉम का, तो डेफिनेटली आप एक ट्रस्ट बना सकते हो। एंड डायरेक्टली अगर आप यहां पे रिक्वेस्ट टू कॉल बैक पे यहां पे अपनी डिटेल्स भर के आप यहां पे रिक्वेस्ट टू कॉल बैक पे टैप करोगे और वो depends on the performance in the test. Other than that आपको टेन थाउजेंड का एडिशनल आपको डिस्काउंट मिलता है, that is on the early, जल्दी जल्दी एनरोल करते हो तो वो आप कर सकते हो। अदर देन that यहां पे देख सकते हैं इनका अपकमिंग कोहर्ट जो है थर्टीएथ ऑफ दिसंबर पे चालू हो रहा है and about 500 hiring partners are there and there are so many people who have already had the career gap, who translated their career, और काफी ऐसे लोग हैं जिन्होंने करियर गैप था, career upgrade या career relaunch किया, तो आप भी कर सकते हो। एंड ये सारे लोग हैं यहाँ पे देख सकते हो ना, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए हुए हैं एंड पूरा यहाँ पे सारी चीजें जो मैंने आपको बताई ना क्या क्या चीजें पढ़ सकते हो, या हाइप जो है ना वो रियली WORTH IT, आप डेफिनेटली वो आगे बढ़ सकते हो ये सारी चीजें सीख के। अदर देन that काफी टूल्स हैं जो आपको सीखने को मिलता है, जैसे पाइथन हो गया, माई सीक्वल हो गया, नमपाई हो गया, पांडास हो गया, मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न, साइकिट लर्न, काफी ढेर सारे मशीन लर्निंग के बारे में भी सीख रहे होते हो। तो ये सारी चीजें अगर आपको करनी है तो बूट कैंप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अभी जाके आप एनरोल कर सकते हो। एंड अगर अभी जाके एनरोल करते हो, ये टेंशन है कि भैया पता नहीं मैं कर पाऊंगा नहीं, नहीं, नहीं कर पाऊंगा, तो बहुत बहुत लोगों के मन में डाउट्स रहते हैं ना, तो टेन डेज की रिफंड पॉलिसी भी है इनकी, वो भी आप अवेल कर सकते हो अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है। अदर देन that EMI के भी ऑप्शन रहता है, नो कॉस्ट ईएमआई हैं जिससे आपको आ, बहुत एक बार में पैसे देने की जरूरत नहीं है, महीने महीने के आप चार्जेस कटवा सकते हो। तो ये सारी चीजें हैं। तो बूट कैंप की सीट अभी रिजर्व कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक ऑलरेडी दिया हुआ है, पिन कमेंट में भी जाके अभी टैप कर दो। तो यही सारी वीडियो थी and hype really worth it है। I am working in this field about three years and मैं कह सकता हूं भाई बहुत अच्छी ग्रोथ है इस फील्ड में एंड डेफिनेटली आप भी हो सकते हो, काफी इंटरेस्टिंग चीजें जो आपको सीखने को मिलता है। तो यही सारी वीडियो थी, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।